ऐसा महासंयोग दोबारा शायद ही देखने को मिले। 23 अप्रैल 2024 hanumanjayanti भी है और मंगलवार का दिन भी। जय श्री राम मित्रों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे प्रयोग के बारे में बताने वाली हूँ जिसे अगर आप नियम पूर्वक कर लेते हैं तो आपके सभी बिगड़े हुए कार्य बन जाते हैं। तो मैं बात करने वाली हूँ हनुमान चालीसा के एक ऐसे प्रयोग के बारे में जिसे आपको करना तो केवल 3 दिन है, परंतु उसकी संकल्प लेने की विधि, उसके नियम क्या हैं और उसको किस विधि से करना है, ये सभी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो देखिए, अगर आप किसी भी काम को लेकर बहुत दिनों से परेशान हैं, जो पूरा नहीं हो रहा है, आपने लाख उपाय कर लिए हैं लेकिन वो पूर्ण नहीं हो रहा है, तो अन्य आप कहीं मत जाइए, आप ये जो प्रयोग है, ये जो उपाय है, उसे कर लीजिए। और अगर आप इस चीज़ को नियम के अनुसार करेंगे तो आप वो सब कुछ पा सकेंगे जो आप बहुत दिनों से प्रयास के बाद भी नहीं पा सके हैं। क्योंकि देखिए, हनुमान जी के भक्त अगर हनुमान जी को पुकारें तो उन्हें आना ही होता है उस कार्य को पूर्ण करने के लिए। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो प्रयोग है हमें शुरू कब से करना है। तो देखिए, आप किसी भी मंगलवार, परंतु शुक्ल पक्ष का प्रथम मंगलवार होना चाहिए, या फिर जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला, किसी भी विशेष शुभ दिन मंगलवार अगर पड़ रहा हो, जैसे देखिए कल जो है 23 अप्रैल दिन मंगलवार का पड़ रहा है और hanumanjayanti भी है, तो इससे अच्छा दिन तो शायद ही आपको मिले। तो अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी ना हो कल से शुरू करने में, तो आप इसे कल से शुरू करें, बहुत ही शुभ और मंगलकारी रहेगा। और अगर किसी कारण से आप कल से शुरू ना कर पाएँ, देखिए कई समस्याएँ होती हैं जीवन में, तो अगर आप कल से शुरू ना कर पाएँ तो किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष के प्रथम मंगलवार से आप इसे शुरू कर सकते हैं। और कृष्ण पक्ष के मंगलवार से आपको इसे शुरू नहीं करना है। इस उपाय को करना तो आपको केवल 3 दिन है, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हनुमान जी ने अपना संपूर्ण जीवन ब्रह्मचर्य व्रत में व्यतीत किया है, तो आपको कम से कम 5 दिन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए इस उपाय को करना है। मतलब एक दिन पहले और एक दिन बाद तक आप ब्रह्मचर्य व्रत में रहेंगे। और अगली चीज़, उपाय की इस अवधि में आपको तामसिक भोजन का प्रयोग नहीं करना है, जैसे मीट, मछली, अंडा, शराब इत्यादि के सेवन से आप बचें। और देखिए, ये जो पाठ है, ये जो प्रयोग है, आपको रात्रि के 9 बजे करना है। और इसका कारण ये है देखिए कि जितने भी प्रयोग या पूजा पाठ हैं हनुमान जी के, वो सभी शाम के समय करना सर्वोत्तम होता है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार दिन भर हनुमान जी प्रभु श्री राम की सेवा में होते हैं। और वैसे तो देखिए सेवा में वो हर क्षण हर पहर होते हैं, लेकिन ऐसी मान्यता है कि शाम के समय वो अपने भक्तों पर ध्यान देते हैं कि कौन उन्हें पुकार रहा है। तो देखिए रात्रि के समय आप चुन लीजिए 8 से 9 के बीच का। और आपको ये जो प्रयोग है वो आप समझ ही गए होंगे कि किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष के शुभ मंगलवार से आपको इसको शुरू करना है।
अब देखिए, अगर आप दिन में शौच इत्यादि गए हैं तो नहा धो लीजिए। इसके बाद हो सके तो लाल रंग के वस्त्र पहन लीजिए, नहीं तो कोई भी धुले हुए साफ सुथरे आप वस्त्र पहन सकते हैं। नीले और काले रंग के वस्त्र ना पहने। और इसके बाद देखिए, लाल रंग का आपको आसन बिछा लेना है। और देखिए, अपने घर के मंदिर में भी आप इस पूजन को कर सकते हैं और नहीं तो आसपास मंदिर के आप चौकी या पटा रख लें, उसके ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछा लें। फिर इसके बाद आपको एक राम दरबार की फ़ोटो या मूर्ति चाहिए होगी। राम दरबार से आप मेरा मतलब समझ ही गए होंगे, उसमें प्रभु श्री राम होने चाहिए, माता सीता, लक्ष्मण जी और हनुमान जी जो हैं वो हाथ जोड़े हुए बैठी हुई मुद्रा में होते हैं। तो इस प्रकार से आपको एक फ़ोटो या मूर्ति लेनी है और चौकी पर इसे रख लेना है आपको। और इसके बाद आपको एक देसी घी का या चमेली के तेल का एक दीपक प्रज्वलित कर लेना है और चाहें तो धूप बत्ती भी जलाकर आप रख सकते हैं। और थोड़ा सा भोग वगैरह रख दीजिए, एक लोटे में जल रख दीजिए और सभी में आप तुलसी पत्ती ज़रूर डाल दीजिए। और फिर इसके बाद आपको प्रभु श्री राम के समक्ष आसन पर बैठ जाना है और हाथ में जल लेकर तीन बार आचमनी करें। आचमनी देखिए आपको करना ऐसा है कि बाएं हाथ से दाहिने हाथ में जल डालें, उसे अपने मुख से लगा लें और ऐसा आपको तीन बार करना है और चौथी बार आपको फिर अपने हाथों को धुल लेना है। उसके बाद आपको देखिए दाहिने हाथ में थोड़ा सा जल ले लें और अक्षत ले लें। अब आपको संकल्प लेना होगा, संकल्प करेंगे आप तो अपने गोत्र का नाम, स्थान का नाम बोलते हुए गणपति जी का और हनुमान जी का ध्यान करते हुए आपको ऐसा बोलना है कि हे विघ्नहर्ता, मैं ये प्रयोग करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, इस प्रयोग को आप निर्विघ्न पूर्ण करें और मेरी मनोकामना को पूर्ण करें। इस तरह से आपको संकल्प लेकर जल और अक्षत जो है वो गणेश जी के सामने छोड़ देना है और गणेश जी से ऐसी प्रार्थना कीजिएगा कि आपका ये जो काम है वो बिना किसी विघ्न बाधा के पूर्ण हो। इसके बाद आपको एक भोजपत्र लेना है। भोजपत्र देखिए पूजा पाठ की शॉप पर आसानी से आपको मिल जाएगा। उस पर आपको लाल चंदन से या लाल पेन से अपनी जो मनोकामना है, आपकी जो भी मनोइच्छा हो उसको लिख लेना है और हनुमान जी की फ़ोटो या मूर्ति के नीचे आप इसे दबा दीजिएगा। अब आपको पहले दिन यानी मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा के तीन पाठ करने हैं। और देखिए अगर आपको हनुमान चालीसा याद है तो बहुत अच्छी बात है और याद ना हो तो आप किताब ले सकते हैं। और जब आप पाठ करेंगे तो देखिए शुद्ध उच्चारण में आपको बोलना है और कहीं भी गलत उच्चारण आपको नहीं करना है। और बीच में देखिए ना तो आपको किसी से बात करनी है और ना ही उठना है।
और पाठ करने के बाद आप श्री रामचंद्र जी की आरती करेंगे, फिर हनुमान जी की आरती करेंगे और उसके बाद जो भी भोग प्रसाद या जल वगैरह रखा होगा उसे आप ग्रहण कर सकते हैं। और जिस आसन पर बैठकर आपने पाठ किया है उसके दोनों साइड में आपको थोड़ा थोड़ा जल गिरा लेना है और फिर उस जल को अपने हाथों से लगा लीजिए ज़मीन पर टच करते हुए और फिर इसके बाद वो जल अपने माथे से आप लगा लीजिएगा। तो इस प्रकार से आपकी पहले दिन की जो पूजा पाठ है वो पूर्ण हो गई। अब देखिए अगला दिन आएगा बुधवार का, उस दिन आपको हनुमान चालीसा के साथ पाठ करने हैं, ठीक उसी विधि से जैसे आपने पहले दिन किया है, लेकिन अब आप संकल्पित हो चुके हैं तो जो संकल्प लेने की विधि है वो नहीं आप करेंगे और मनोकामना भी आपने लिखकर हनुमान जी के नीचे दबा ही दी है, तो ये दोनों कार्य आपको नहीं करने हैं। बाकी धूप दीप जला लें, पाठ कर लें, आरती भोग ये सारा करेंगे आप। तो इस तरह से आप समझ ही गए होंगे। पहले दिन आपको हनुमान चालीसा के तीन पाठ करने हैं, दूसरे दिन आपको सात पाठ करने हैं, क्योंकि देखिए हनुमान चालीसा के ये जो आप पाठ करेंगे इन्हें आरोही क्रम में यानी बढ़ते हुए क्रम में आपको करना है। तो इस तरह से आप समझ ही गए होंगे। और देखिए तीन दिनों तक अगर आप व्रत रहकर ये करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा। और पूजा के बाद एक समय आप मीठा भोजन कर सकते हैं। और अगर नहीं रह पा रहे हैं, हेल्थ इश्यूज़ हैं या किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, तो आपको शुद्ध सात्विक आहार ग्रहण करना है। और इसके बाद आएगा देखिए गुरुवार यानी तीसरा दिन, तो तीसरे दिन आपको ग्यारह पाठ करने हैं हनुमान चालीसा के। तो इस तरह से पहले दिन तीन, दूसरे दिन सात और तीसरे दिन ग्यारह पाठ आप करेंगे, ठीक उसी विधि से सारी विधि वही होगी। और तीन दिन पाठ करने के बाद शनिवार के दिन देखिए यहाँ पर आपको दिनों का बहुत अधिक ध्यान देना है। मंगलवार, बुधवार, गुरुवार आप पाठ करेंगे और शुक्रवार को छोड़कर शनिवार के दिन आपने जो भोजपत्र में अपनी मनोकामना लिखी है उसे आपको लेना है और किसी भी हनुमान जी के मंदिर में आप चले जाइए और उनके दाहिने पैर के पास रखकर आ जाइए। और देखिए शनिवार का जो दिन होगा, जिस दिन आप भोजपत्र लेकर जाएंगे उस दिन समय का कोई इशू नहीं है, आप इसे सुबह भी रखकर आ सकते हैं और शाम को भी। बस पाठ करने की जो विधि है वो आपको निश्चित रखनी है। आठ से नौ के बीच में जो भी समय आप निश्चित करें बिल्कुल उसी समय में एग्जैक्टली आपको पाठ शुरू कर देना है। तो इस तरह से देखिए सब कुछ हो गया, सभी चीज़ें मैंने समझा दी। और एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको और बता दूँ कि देखिए ये जो उपाय है वो बहुत ही कारगर है, क्योंकि हनुमान चालीसा स्वयं में सिद्ध है और हनुमान चालीसा का तो जितना गुण बखान मैं करूं उतना ही कम है, क्योंकि देखिए कलयुग में हनुमान जी एक ऐसे चमत्कारी देवता हैं जो कठिन से कठिन, दुर्लभ से दुर्लभ काम को भी पूर्ण करने का सामर्थ्य रखते हैं। और कई भक्तों को हनुमान जी के प्रत्यक्ष प्रमाण भी मिले हैं, उन्होंने उनका प्रत्यक्ष अनुभव किया है।
और एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि ये जो उपाय है आपको तभी करना है जब बहुत अधिक आवश्यक हो और जो भी करना है आपको वो आपके हित में होना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम किसी अन्य के लिए मतलब क्रोध और आवेश में आकर हम किसी का अहित करने के लिए या बुरे विचार से कुछ बुरा मांग लें, तो ऐसा मत कीजिएगा। आप खुद के लिए कितना भी अच्छा मांग सकते हैं, बस मन में आप प्रबल और अडिग कतई न हिलने वाली श्रद्धा रखिएगा और देखिएगा प्रभु श्री राम जी और हनुमान जी कैसे आपकी जो इच्छा है उसको पूर्ण करते हैं। और स्त्रियां यहाँ पर ध्यान देंगी, अगर उनको पीरियड्स आने वाला है तो उसी हिसाब से आप दिनों को मैनेज करें, क्योंकि देखिए बीच में ये जो अनुष्ठान है इसे टूटना नहीं चाहिए। 3 दिनों का ही है तो इसको तो आपको पूर्ण करना ही करना होगा। ऐसा ना हो कि बीच में आपको कहीं बाहर जाना है या शादी विवाह में जाना है या आपकी पीरियड्स वगैरह आ गए, तो देखिए बहुत ध्यान से दिनों को आप चुनें और तीनों दिन आपको निर्विघ्न बिना टूटे इस अनुष्ठान को संपन्न करना है। क्योंकि एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता दूं, हनुमान जी के पूजन में त्रुटि की, गलती की किसी भी प्रकार की कोई गुंजाइश नहीं होती है। तो नियमों का पूरी तरह से पालन करते हुए आपको ये पाठ करना है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझाने का पूरा प्रयास किया है, परंतु फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह की कोई शंका या प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय श्री राम।